Hello friends, welcome to Smart Lockery मैं हूँ Professor Venu आज मैं आपके लिए कija लेटेसं इनफोर्मीशन लेकर आइँ बहुत ही हैं आज मैं कोई इनफोर्मीशन नहीं नहीं कुछ इनफोर्मेशन, सजेशन, एडवाईज आज मैं आपको देना चाहती हूँ यह यह नेट इक्जाम को लेके जो बहुत ही जादा यहाँ पर important है आपका यह UGC net exam तो please आपसे मैं कुछ request हैं यहाँ पर करना चाहूँ मैं आपको 3-4 step बताने वाले हूँ वो सारे step आपको यहाँ पर follow करना है अगर आप यहाँ पर सारे step को follow कर रहे हो तो आपका first attempt में ही exam यहाँ पर crack हो जाएगा कुछ भी problem से यहाँ पर नहीं आएगा और आपकी जो नए सार की नए सुरुवात हो यह June में जो आप exam देने वाले हो वहाँ पर definitely आपका exam crack हो जाएगा बस हमें step पता होना चाहिए कि देखो हर एक स्टुडेंट जब exam देने के लिए जाता है उसको सारे knowledge नहीं रहते फ्रेंड्स वास हमें यहाँ पर गल्ला वेठा हुआ है अलोड़ी आप समझ तो काफी ठंडी का time चल रहा है और हम वीडियो इतने सुबह सुबह बनाते हैं तो काफी ठोड़ा सा तो अगर कुछ समझ में नहीं आया कोई line ने समझ में आ तो आप नीचे वीडियो की नीचे comments में लिख देना मैं आपको definitely वापस वह समझा दूंगी तो मैं यह बताना चाहती हूँ यहां पर कि जो बच्चे यहां पर जून में एक्जाम देने वाले हैं मैं उन बच्चों के लिए कुछ यहां पर step बताने वाले हूँ जो आपको अच्छे तरीके से follow करना जो बहुत ही जादा important है ठीक है जाइन बटन प्रेस करना है अगर आप मुझसे बात करना चाहते हो फेस टू फेस आपके डाउट्स क्लियर करना चाहते हो बहुत सारे बच्चे होते जो कमेंट्स में लिख के शायद उनको प्रॉब्लम सोती नहीं वह सारे डाउट्स प्राइब पाते हो तो आपको कुछ पूछना है तो आपको बस जाइन बटन प्रेस करना है और हमसे आप फेस टू फेस बात कर सकते हो जो भी आपके एक्जाम करेंगे डाउट्स हम आपके सारे डाउट्स आपर क्लियर करेंगे ठीक है और जी लोगों ने हमारे स्मार्ट नोगरी चनल को सब्स्राइब की पर अपने जितने भी मेरे सारे प्रसेनल नोट्स है सारे चीज़ों का मैं आपको एक्स्मेशन यहां पर देने वाली हो कुछ भी आपको अब अलग से कहीं ढूड़ने पर नेट पर कहीं यह बुक पढ़ने कहीं कोई भी जरूरत यहां पर नहीं है बस और बस आपको पूर सब्सेंगा नहीं सुरूरत 2020 जाइसी बाती आपको जून का जो भी ईग्जाम नहें आने वाला है तो आज ही से आपको कोशिश करना है कि जो भी जून में एक्जाम देने वाले उन बच्चों के लिए हैं मांगी चलो कि यह मेरी आज से नहीं शूरूरत है जो मुझे जून ठीक है okay फूल सिलैबस अच्छे से रीडिंग करना है पेपर यान पेपर तू का यह पूरा फोस श्टेभापका होगा पूरा अच्छे पढ़ना है सीलैबस को सेकेंड करना है कम से कम 5 years का questions paper solve करना है आपको 5 years के questions paper पूरा आपको solve करना है अच्छे देखे से paper 1 का भी paper 2 का भी 5 years previous years के papers आपको अच्छे से solve करना है यह दो step आपको follow करना है अगर आपको first attempt exam crack करना है तो ठीक है third step यहाँ पर आ जाता है आपको cut off जो third यहाँ पर point दाले cut off की list आपको कम से कम 3 years का पुराने cut off की list आपको अपने पर download करके रखना हमेशा थोड़ा सबाँ उसको देखते रहना है कम से कम एक महिने में दो बार देखना है इस तरीके से देखने से confidence level बढ़ता है आपको अपको target decide होना चाहिए कि मुझे इतना cut off में लेके आना है मैंने आपको selection बता दिया कितने number पर कितने cut off का selection होगा तो वह आपको मैंने बता दिया वह target पान के चलना है और हमेशा यह cut off को देखते रहना है इससे आपको बहुत encouragement मिलता है ठीक है अब यह तो मैंने आपको बता दिया है time decide करके रखना है आपको कितना घंटा आपको रोज पढ़ना यह भी मैंने आपको बता दिया है कितने month आपको पढ़ना है यह आपको decide करके रखना है एक target decide करके इतना सब मुझे करना है यह सब चीज़े मुझे करना है ठीक है फिप लास्ट में रिवीजन बहुत इंपोर्टन्ट है ठीक है बस ये पांच स्टेप अच्छे तरीके से आपको फॉलो करना है और आपका फॉर्स अटैम में ही एक्जाम क्रैक हो जाएगा ठीक है पांच स्टेप को अच्छे से फॉलो करो ये पूरा आपका टाइम टेवल ह पूरा बना के रखो कि ये सब चीज़ें आप एक तरफ से बोलते हैं कहीं एक जिगा सेफ करके रख लो अपने टाइम टेवल को लिख रिके रख लो कितने मंत आपने आपको खुद को फ्री की हो इस एक्जाम के लिए वह पूरा हर चीज लिख के रख दो सिलाबस डाउनल आप खुद को खुद को मिलता है को दूसरा है कि लिख पर देख'RE क लेकर और यह सच नहीं कर ना है मुझे भी यह इतना लेकि याना है और वागत इंपौरंटन परफोर्ट पॉइं några पर कि आपको हर घंटा रोज कितना पढ़ना है कितने मंथ आपने डिसाइड करका इस एक्जाम को क्रैक करने के लिए लास्ट में रिविजन थोड़ा सा इंपॉर्टन्ट है तो मुझे नहीं लगता यह पांचो स्टेप अगर आप फॉलो करोगे तो आपका एक्जाम नहीं क्रै हो जागा कोई भी डिफिकल्टीस नहीं आए कुछ भी प्रॉलम्स हो आप इस वीडियो के निचे अपनी प्रॉलम्स लिख सकते हो कुछ भी डाउट्स आपको होगा तो ठीक है मिलते हैं नेस वीडियो में एक नया इंफॉर्मेशन एक नया एडवाइस और एक नया सजेश के साथ में थैंक यू सो मच फ्रेंड्स